आज एक बच्चे ने सवाल पूछा कि सर distraction से कैसे बचें? समय समय पर हम डिस्ट्रैक्ट हो जाते हैं और यह सवाल काफ़ी कॉमन सा सवाल है, बड़े बच्चे हों या छोटे, अक्सर ये सवाल पूछते रहते हैं और हम भी आम जीवन में इस समस्या से जूझते ही रहते हैं। तो मैंने उस बच्चे को समझाने के लिए उत्तर दिया कि distraction भी अपने आप में एक अट्रैक्शन ही है। हम distraction इसलिए बोलते हैं क्योंकि जिस मेन चीज़ पर हमारा फोकस होता है, हमारा फोकस उस चीज़ से हटकर किसी दूसरे चीज़ पर शिफ्ट हो जाता है और हम उसकी ओर चले जाते हैं। तो अगर हम इस बात को ऐसे समझें कि distraction अपने आप में distraction नहीं बल्कि किसी दूसरे चीज़ के प्रति एक अट्रैक्शन ही है, मतलब हमें दो चीज़ों के बीच में चुनना है कि हम जो काम वर्तमान में कर रहे हैं उसे करें या जिस चीज़ की ओर फ़िलहाल आकर्षित हो रहे हैं उस ओर जाएँ। तो बहुत सिंपल सी बात है, अगर हमें दोनों चीज़ों में से दोनों का महत्व पता होगा और ये पता होगा कि दोनों में से महत्वपूर्ण इस वक्त हमारे लिए क्या है, तो दोनों में से चुनाव करना हमारे लिए आसान हो जाएगा और इस केस में हम अपने distraction से बच सकते हैं। बस इतना सा समझना है कि जिस चीज़ के प्रति हम अट्रैक्ट हो रहे हैं और जिस चीज़ को हम वर्तमान में कर रहे हैं, उन दोनों चीज़ों में महत्वपूर्ण कौन सा है। इसी बात पे एक छोटी सी कहानी मुझे याद आती है जो मुझे लगता है कि शायद आप रिलेट कर पाएंगे। सचिन तेंदुलकर की कहानी। वो उन्होंने कहा था कि जब वो बच्चे थे और जब उनके दोस्त सिनेमा देखने जाया करते थे तो वो सिनेमा देखने जाने के बजाय क्रिकेट खेलना चुनते थे। उनके सभी दोस्त सिनेमा देखने चले जाया करते थे और उसी दौरान में तेंदुलकर मैदान में जाकर के क्रिकेट के प्रैक्टिस करते थे, क्योंकि उनको पता था कि क्रिकेट उनके लिए कितना महत्वपूर्ण है। और इस हिसाब से उन्होंने अपने आप को किसी दूसरे चीज़ से डिस्ट्रैक्ट होने से बचा लिया और क्रिकेट के ऊपर उनका फोकस बना रहा और उन्होंने क्या मकाम हासिल किया ये हम सभी जानते हैं। तो बस ये छोटे से उदाहरण से मैं यही स्थापित करना चाहता हूँ कि distraction अपने आप में एक अट्रैक्शन है। बस दो चीज़ों के बीच में हमें डिसाइड करना होता है कि जो वर्तमान में कर रहे हैं और जिस पर, जिस चीज़ के प्रति हम अट्रैक्ट हो रहे हैं, उन दोनों चीज़ों में महत्वपूर्ण कौन सा है। अगर हमें चीज़ों के महत्व किसी निश्चित बिंदु पर पता हो तो निश्चित तौर पर हम किसी भी तरह के distraction से बच सकते हैं और ये काफ़ी आसान सा प्रक्रिया होगा। ठीक है, तो यही मेरा जवाब था उनको।